गिलास न्यूट्रिशन है दोस्तों, हमारा प्रॉपर फर्टिलाइजर एक गिलास ये जो बन के तैयार हो चुका है, ये बहुत ही शक्तिशाली फर्टिलाइजर बन के तैयार हुआ है। हेलो दोस्तों दोस्तों आज का जो हमारा पौधा है वो है गुलाब का पौधा, रोज प्लांट। दोस्तों क्या आपका भी जो गुलाब का पौधा है उसमें अभी तक ग्रोथ होना शुरू नहीं हुई है, पौधा फ्लावरिंग के लिए अभी तक एक्टिव नहीं हुआ है, पौधे में इस तरह की नई नई ग्रोथ नहीं आ रही है, पौधा कलियां नहीं बना रहा है। अगर ग्रोथ आ रही है तो वो ग्रोथ जो है वो ब्लाइंड शूट्स में कन्वर्ट हो जा रही है, उसमें ऊपर से कली नहीं बन रही है। बहुत सारे लोगों की अभी यह भी समस्या आती है कि पौधा में ढेर सारी नई ग्रोथ तो आती है लेकिन वो ऊपर से कली नहीं बनती है, वो ग्रोथ यहाँ तक आके रुक जाती है और वो बीच से ब्लाइंड हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरा प्रॉपर डिटेल में जानकारी दूंगी, कुछ ऐसा खाद बताऊंगी, कुछ ऐसा खाना बताऊंगी जिसके सहायता से आपके पौधे में बहुत सारी नई नई ग्रोथ आएंगी, नई नई बेसल्स आना भी शुरू हो जाएंगी और तो और जितनी भी सारी नई ग्रोथ आएंगी सारे ही कलियों के साथ आएंगी, पौधे में ढेर सारी फ्लावरिंग भी होगी। क्योंकि गुलाब जो है दोस्तों ये ठंडियों का पौधा है, आने वाला जो ठंडा है उस टाइम के लिए आपको आपके पौधे को तैयार करके रख लेना है। अभी अगर आप अपने पौधे को तैयार करके रखोगे तो आने वाले सीजन में आपको आपके पौधे से बहुत ही अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग मिलेगी। क्योंकि अब गुलाब का सीजन आ रहा है, आपको अभी गुलाब के पौधे में काम करना शुरू कर देना चाहिए। अभी अगर आप काम करोगे तभी आपको आने वाले सीजन में अच्छी ग्रोथ, अच्छी फ्लावरिंग, पौधा घना, सारा ही चीज आपको आपके पौधे से मिलेगा। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं किरण और मैं स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल छोटी सी बगिया में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरे पौधे, जो भी पौधे डॉर्मेंस पीरियड में चले गए थे उस पौधे में भी बहुत ही अच्छी खासी नई नई ग्रोथ आ रही है, पौधे फ्लावरिंग होना शुरू कर दिए हैं। ये जो मेरा इंग्लिश रोज है ये पूरे गर्मी भर एक भी फ्लावर इसमें नहीं आया हुआ था दोस्तों, ना ही इसमें कोई पत्ता था, ये पूरा ही डॉर्मेंसी में चला गया था। लेकिन देख सकते हैं मैंने अपने पौधे को अभी सीजन आने से पहले ही कितने अच्छे से रिकवर कर लिया है। पौधे में अभी एक दो फ्लावर्स आना शुरू हो गई है। धीरे धीरे जब गुलाब का सीजन आएगा तो आप देखोगे कि इसमें पूरे ही गुच्छों गुच्छों में फूल आना भी शुरू हो जाएगी। लास्ट सीजन मेरे इसमें बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में फ्लावरिंग हुई थी, इस सीजन भी आप देखना बहुत ही अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग होगी। उसके लिए आपको सबसे पहले कुछ चीजों को अपने पौधे में कुछ काम को करना जरूरी है, तभी आप अपने पौधे से ज्यादा से ज्यादा फ्लावरिंग ले पाओगे। तो उसके लिए जो सबसे पहला काम आपको अभी करना है दोस्तों वो यह करना है, आपको अपने पौधे की कटाई छटाई कर लेनी है। पौधे में जब आप कटाई करते हो तभी पौधा का ग्रोथिंग हार्मोन एक्टिव होता है, पौधे में ढेर सारी नई नई ग्रोथ आना शुरू हो जाती है। अगर आप पौधे में कटाई छटाई नहीं करोगे तो आपको आपके पौधे से ना तो उतनी ग्रोथ मिलेगी और ना ही फिर आप फ्लावरिंग ले पाओगे। जैसे ही आप पौधे की टिप की कटाई करोगे आप देखोगे कि दो तीन नई नई ब्रांचेस वहां से निकल के आएगी। इसलिए सबसे पहले आप यह काम अभी पूरे अक्टूबर भर में कर ले, अक्टूबर के लास्ट लास्ट तक तो कर ही ले। अगर आपके पास देसी पौधा है तो आप उसकी हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हो, आपको उससे भी बेहतर रिजल्ट मिलेगा। लेकिन इंग्लिश पौधा है, हाइब्रिड पौधा है, तो आप उसकी सॉफ्ट प्रूनिंग ही करें, वो ज़्यादा बेटर है। साथ ही जो है दोस्तों, अगर आपके पौधे में कहीं पे भी ऐसी ब्रांचें हैं जो ब्लैक हो रही हैं तो उनको भी आप अपने पौधे से कट करके हटा दें। ये टिप्स पे भी आप जरूर से जरूर ध्यान दें, क्योंकि वो जो है दोस्तों वो पौधे में डाइबैक आ गई है, इसलिए वो ब्लैक हो गई हैं। अगर आप उसको अपने पौधे में रखोगे तो वो धीरे-धीरे आपके पूरे ही पौधे को खराब कर देगी। फिर आपको आने वाले सीजन में फ्लावरिंग तो क्या, आपको आपका पौधा ही बचा हुआ नहीं मिलेगा। तो इसलिए सबसे पहले यह काम को कर ले। साथ ही जिनके यहाँ पे 35 डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर है वो अपने पौधे को 5 से 6 घंटा का धूप दिलाएं, और उससे नीचे जिनके यहाँ पे टेम्परेचर है वो अपने पौधे को पूरा प्रॉपर दिन भर का धूप जरूर से जरूर दिलाएं। अगर आप दिन भर का धूप अपने पौधे को दिलाओगे तो इस तरह की जो भी नई ब्रांचेज आएंगी उसमें कली जरूर बनेगी, क्योंकि पौधे में जब खाना बनाने, बनाने में दिक्कत होती है, पौधे को पौधा खाना अच्छे से नहीं बना पाता है, तभी आप पौधे में देखते हो कि ब्लाइंड शूट्स आती है, क्योंकि पौधे में जब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया अच्छे से नहीं हो पाती है तो पौधा बहुत ज़्यादा ब्लाइंड शूट्स बनाने लगता है। तो इसलिए आपको इन चीज़ों को ध्यान देना है कि पौधा को अभी आपको प्रॉपर धूप में रखना है, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर जो भी छोटी-छोटी चीज़ें मैं आप सभी को बता रही हूँ, सारे ही चीज़ों को आप ध्यान में रखोगे तो आप देखोगे आपके पौधे में आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगी। तो इन तीनों चीज़ों को करने के बाद आपको जो चौथा चीज़ करना है दोस्तों, वो यह करना है, पौधे को कटाई करने के बाद मॉर्निंग के टाइम पे डेली ही एक बार पानी का स्प्रे करना है। पानी का स्प्रे करने से क्या होता है, पौधे की जो भी इस तरह की ब्रांच होती है उसमें नमी बनी हुई रहती है, वो थोड़ी गीली रहती है, वो थोड़ी हल्की रहती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा नई नई ग्रोथ आती है। अगर वो पूरी हुई सूखी हुई रहेगी तो ग्रोथ आने में ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसलिए मॉर्निंग के टाइम पे मैं इस, इसलिए स्प्रे करने के लिए बोल रही हूँ, क्योंकि अगर आप इवनिंग के टाइम पे स्प्रे करोगे तो पौधे में ज़्यादा से ज़्यादा फंगस वगैरह, बैक्टीरिया वगैरह लग जाती हैं, क्योंकि गुलाब एक बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव पौधा होता है दोस्तों, हमें उसकी बहुत ही अच्छे से केयर करने की आवश्यकता होती है, नहीं तो ये जो पौधा होता है ये बहुत ज़्यादा जल्दी खराब भी हो जाता है। इसलिए मैं आप सभी को इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट बता रही हूँ कि आप जो है इसको मॉर्निंग के टाइम पे ही स्प्रे करें। तो ये भी जो भी मैंने केयर टिप्स आप सभी को बताया हुआ है, सारे ही केयर टिप्स को आप जरूर से जरूर फॉलो करें। जो बिगनर्स हैं वो खास करके इन टिप्स को ध्यान में दें, तभी आप अपने पौधे पे अच्छी फ्लावरिंग ले पाओगे, गुच्छों में पूरे इस तरह के भर भर के फ्लावरिंग आने वाले सीजन में ले पाओगे। नहीं तो जो है दोस्तों आपको फिर आपके पौधे से इस तरह से अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग नहीं मिल पाएगी। तो अब चलिए दोस्तों बात करते हैं जो सबसे मेन पॉइंट है वो है हमारा फर्टिलाइजर, पौधे का खाना। आज मैं कुछ ऐसी चीज बताऊंगी जो एक बेहतरीन से इंसेक्टिसाइड भी होगा, साथ ही पौधे के लिए एक बहुत ही प्रॉपर न्यूट्रिशन होगा, आपके किचन में ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा, आपको ज़्यादा पैसे खर्च की आवश्यकता भी नहीं होगी, आपको ज़्यादा स्ट्रगल करने की आवश्यकता भी नहीं होगी, बहुत ही आसानी से आप अपने पौधे को दे सकते हो और बेहतर रिजल्ट आप अपने पौधे से ले सकते हो।
तो वह जो चीज़ है दोस्तों वो आप देख सकते हैं, वो है यह चीज़। इसको तो आप लोग पहचान ही गए होंगे, ये आपके किचन में एक मसाले के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। ये है मेथी दाना। इस मेथी दाना में बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं जो हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। साथ ही जो है दोस्तों ये हमारे पौधे के लिए भी बहुत ही ज़्यादा एक बेहतरीन सा फर्टिलाइजर है। यह जो मेथी दाना है दोस्तों, इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में iron, calcium, magnesium, potassium, sodium, zinc, phosphorus और मैग्नीशियम जैसे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं जो हमारे पौधे की ग्रोथ में, फ्लावरिंग में बहुत ही अच्छे से हेल्प करते हैं। इन चीज़ों को आप मार्केट से खरीद के ला के दोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा रेट भी पड़ जाएगा। साथ ही जो है दोस्तों वो एक केमिकल तौर पर मिलता है तो वो हमारे पौधे को नुकसान भी पहुँचाता है। लेकिन हमारे किचन में इस्तेमाल होने वाले ये जो छोटे छोटे चीज़ है, इसमें ही जो है दोस्तों इतने सारे प्रोटीन पाए जाते हैं कि इसका ही इस्तेमाल करके अगर हम अपने गमले में देंगे, अपने पौधे में देंगे तो हमें अपने पौधे से बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगी और सारा ही न्यूट्रिशन जो है दोस्तों हमारे पौधे को मिल जाएगा। तो मैंने जैसे कि बता दिया आप सभी को कि इसमें कौन कौन से न्यूट्रिशन पाए जाते हैं और पौधे को फ्लावरिंग करने के लिए पोटेशियम और फास्फोरस की मात्रा अच्छी मात्रा में चाहिए होती है। साथ ही पौधे में नई ग्रोथ के लिए नाइट्रोजन का सोर्स होना जरूरी होता है, रूट्स के ग्रोथ के लिए, नई सूट्स के लिए कैल्शियम का सोर्स जरूरी होता है, तो पत्तियां पीली नहीं होने के लिए मैग्नीशियम का सोर्स चाहिए होता है। तो मैंने जैसे कि बताया आप सभी को कि ये जो मेथी दाना है दोस्तों, ये इन सारे ही खनिज पदार्थों का भरमार है। तो इनको आप अपने किचन में इस्तेमाल करने के साथ साथ अगर आप अपने पौधे में भी करोगे तो आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट आपके पौधे से मिलेगी। और खास करके अभी गुलाब का सीजन आने वाला है, सारे ही लोग गुलाब में ज्यादा से ज्यादा फ्लावरिंग लेने के लिए अभी फर्टिलाइजर दे रहे हैं, तो आप इस मेथी का भी इस्तेमाल इस टाइम पे कर सकते हो। कैसे इस्तेमाल करना है वो चलिए मैं बताती हूँ आप सभी को। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, अपने घर में ही एक गिलास पानी लेना है और एक गिलास पानी में आपको मेथी दाना को भिगो के जो है वो रात भर के लिए छोड़ देना है। जैसे कि मैंने रात में इसको भिगो के छोड़ा हुआ था और अभी मॉर्निंग में मैं वीडियो बना रही हूँ, तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक चम्मच मेथी दाना डाला हुआ है और इस मेथी ने अपने सारे ही न्यूट्रिशन को पानी में छोड़ चुका है। तो इसका कलर आप देख सकते हैं कितने ही अच्छे से जो है दोस्तों वो चेंज हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब आपको इस एक गिलास पानी में, मतलब ये जो एक गिलास न्यूट्रिशन है दोस्तों हमारा प्रॉपर फर्टिलाइजर एक गिलास ये जो बन के तैयार हो चुका है, ये बहुत ही शक्तिशाली फर्टिलाइजर बन के तैयार हुआ है। तो इसको आपको अपने पौधे में कैसे देना है, सबसे पहले जो है दोस्तों आपको इसको अपने पौधे में पानी का डाइल्यूट कर लेना है, उसके बाद देना है, क्योंकि ये एक बहुत ही बेहतरीन सा न्यूट्रिशन है। तो आप इसको अगर ऐसे ही दे दोगे तो ये ज्यादा अच्छे से काम नहीं करेगा। तो सबसे पहले आपको इसको क्या करना है, एक लीटर पानी में ये सौ एम एल पानी को डाइल्यूट करना है। अब सोच सकते हैं आप ये कितना ज्यादा शक्तिशाली फर्टिलाइजर है कि एक सौ एम एल जो ये हमारा फर्टिलाइजर है इसको हमें एक लीटर पानी में डाइल्यूट करना पड़ रहा है।
तो ये जो हमारा कंटेनर है दोस्तों, ये पूरा ही एक लीटर का प्रॉपर मेज़रमेंट है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले इस मेथी दाने को डाइल्यूट कर लेंगे। दाने को आपको नहीं डाइल्यूट करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ पानी को डाइल्यूट करना है। अगर आप दाना गमले में डाल दोगे तो उसमें मेथी निकल के आ जाएगा, तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है। आप इस दाने को अलग करके रख ले। इसको जो है दोस्तों आप एक अलग कंटेनर में डाल सकते हो, उसमें बहुत ही अच्छी, बहुत ही जल्दी ये मेथी जो है दोस्तों, मेथी का साग निकल के आ जाएगा। आप उसका इस्तेमाल किचन में कर सकते हो, खाने में कर सकते हो। और तो और एक दूसरा तरीका है, आप इसको पीस के अपने बालों पे भी लगा सकते हो, उससे भी आपके बाल में बहुत ही अच्छी रिजल्ट आपको मिलेगी। लेकिन मैं अभी क्या करूंगी, मैं इसको अभी एक गमले में बो दूंगी ताकि इससे जो है वो जल्दी से जल्दी मेथी का साग निकल के आ जाए। तो अभी देख सकते हैं ये शक्तिशाली फर्टिलाइजर हमने बना लिया हुआ है और ये बहुत ही शक्तिशाली फर्टिलाइजर बन के तैयार हो चुका है। तो अब हमें इसमें क्या करना है, एक दूसरा चीज और ऐड करना है। तो चलिए मैं बताती हूँ अब आप सभी को कि दूसरा चीज हमें क्या ऐड करना है। तो दूसरा जिस चीज का आपको इस्तेमाल करना है दोस्तों वो आप देख सकते हैं, वो है यह चीज। यह क्या है दोस्तों, यह है फिटकरी। इसको एलम के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुत ही आसानी से आपको कोई भी ग्रोसरी स्टोर में मिल जाएगा, वहां से आप ले सकते हो। ये हमारे गमले की मिट्टी को पीएच लेवल को भी बना के रखता है, साथ ही ये हमारे गमले की मिट्टी को एसिडिक भी बना के रखता है। उसके साथ ही जो है दोस्तों, अगर गमले में फंगस कीटाणु, ये एक बहुत ही अच्छा कीटनाशक का काम करता है। अगर पौधे में फंगस वगैरह लगे हुए हैं, कीड़े वगैरह, चींटी वगैरह आके लग रही हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। उससे ये जो है दोस्तों दूर दूर तक फिर नजर नहीं आएंगी। मैं अभी गमले में डाल के आप सभी को बताऊंगी। तो इसको क्या करूंगी मैं, ये जो फर्टिलाइजर है दोस्तों इसमें क्या करूंगी मैं, इस तरह से डाल के आपको ज्यादा देर तक नहीं छोड़ना है, आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी सेकेंड तक इसको छोड़ देना है। ये अपने न्यूट्रिशन को छोड़ देगा, उसके बाद आपको इसको निकाल लेना है। क्योंकि ज़्यादा देर हमें इसलिए नहीं छोड़ना होता है दोस्तों, क्योंकि अगर ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइजर है, अगर आप इसको ज़्यादा देर छोड़ दोगे तो फिर ये आपको और भी पानी का इसमें डाइल्यूट करना पड़ जाएगा। तो इसलिए मैं क्या करूंगी, एक लीटर पानी के लिए थर्टी सेकेंड काफ़ी है, मैं थर्टी सेकेंड के लिए छोड़ दूंगी, उसके बाद मैं इसको निकाल लूंगी। तो थर्टी सेकेंड हो चुका है दोस्तों, हम लोग क्या करेंगे, इसको अच्छे से निकाल लेंगे। पहले इस तरह से निकाल लेंगे इसको। और निकालने के बाद जो है दोस्तों, ये जो हमारा प्रॉपर फर्टिलाइजर है ये अब बन के तैयार हो चुका है, एकदम पौधे में डालने के लिए तैयार हो चुका है। आपको क्या करना है, हल्का हल्का हर एक पौधे में इस तरह से हल्का हल्का करके दे देना है। प्रत्येक पौधे में आपको इस तरह से हल्का हल्का करके दे देना है। इस तरह से इसका इस्तेमाल जो है दोस्तों आपको महीने में एक बार करना है। अगर आप अभी अक्टूबर के महीने में कर लोगे तो आने वाले जो सीजन है गुलाब के, उस सीजन में आपको इतनी अच्छी रिजल्ट आपको आपके गुलाब के पौधे से दिखेगी, आप जो है दोस्तों वो देखते ही रह जाओगे। अगर पौधा सूखा हुआ पड़ा हुआ है आपके गार्डन में तो वो भी इतनी जल्दी रिकवर हो जाएगा कि फिर मैं आप खुद रिजल्ट आपके आंखों के सामने होगा, आप अपने पौधे में करके देख सकते हो, आपको बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगी। मैं जो है दोस्तों वो अपने पौधे में तो करी ही हूँ, मेरे पौधे से बहुत ही बेहतर रिजल्ट आ रही है। देख सकते हैं नई नई बेसल्स के साथ नई नई इतनी ज्यादा ग्रोथ आ रही है, साथ ही पौधा फ्लावरिंग भी कर रहा है। एकदम पौधे में गुच्छों में फूल आ रही है। जो पौधा डोरमेंसी में चला गया था वो भी जो है दोस्तों रिकवर हो चुका है और फ्लावरिंग के लिए एक्टिव हो गया है। ये बिल्कुल ही ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है, पौधे में किसी भी तरह की खराबी नहीं करेगा, आपके पौधे में बहुत ही अच्छा रिजल्ट लेके आएगा। तो इस तरह से आप भी अपने पौधे में जरूर से जरूर इस्तेमाल करें। आशा करती हूँ आप सभी को जो है दोस्तों यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो के माध्यम से अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियोस आएंगी उनके नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएंगे। इस वीडियो को आपने पूरा देखा उसके लिए मैं आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ। मिलते हैं दोस्तों एक अनदर वीडियो पे। नमस्कार।